बच्चों, पिछले अध्याय में हमने रोजगार समृद्धि जैसे मुद्दों पर चर्चा की। हमने देखा कि किस प्रकार रोजगार, किसी वस्तु की मांग, उसकी पूर्ति और कीमत, कहीं ना कहीं ये सारे जो कार्य है वो एक दूसरे से संबद्ध है। हमने देखा था कि मांग और पूर्ति किस प्रकार एक दूसरे को प्रभावित करती है और इनका सीधा-सीधा असर बेरोजगारी के स्तर या हम कहें तो रोजगार पर पड़ता है। अब कुल मिलाकर कहीं ना कहीं हम देखें तो चाहे हम मांग की बात करें, पूर्ति की बात करें, कीमतों की बात करें या रोजगार की बात करें, कुल मिलाकर ये सारे तत्व कहीं ना कहीं मुद्रा से संबंधित है। मुद्रा यानी कि धन से संबंधित है। आज हम अपने इस अध्याय में देखेंगे कि मुद्रा स्फीति क्या है, क्या इसके कारण है, क्या परिणाम है, कौन-कौन से तत्व इसको प्रभावित करते हैं। तो आइए सबसे पहले जानें कि साधारण शब्दों में मुद्रा स्फीति क्या है। वास्तव में अगर देखा जाए तो मुद्रा स्फीति एक सामान्य कीमत स्तर में लगातार हो रही एक वृद्धि को दर्शाता है, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि वस्तु की जो कीमतें होती हैं वो काफ़ी बढ़ी हुई होती हैं, या दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसी अवस्था होती है जहाँ पर वस्तु की मांग अधिक होती है और पूर्ति कम हो जाती है। साथ ही साथ एक बात और देखने को मिलती है कि यहाँ पर जो लोगों की वास्तविक आय है वो कम हो जाती है। वास्तव में जब हम वास्तविक आय की बात करते हैं तो यहाँ हम देखते हैं कि उनकी जो क्रय करने की शक्ति होती है उसका सीधा-सीधा संबंध वास्तविक आय से होता है। वो अपनी आय का एक हिस्सा व्यय करने में लगाते हैं और एक हिस्सा वो बचत करने में लगाते हैं, यानी कि पूंजी निर्माण में लगाते हैं। तो एक ऐसी स्थिति जब उनके व्यय करने वाले हिस्से की जो आय है वो कम हो जाती है, या कुल मिलाकर हम कहें तो वस्तु की कीमतें बढ़ी हुई होती हैं या वस्तु की मांग ज़्यादा होती है इसलिए कीमतें बढ़ती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसका सीधा-सीधा संबंध उनकी आय से होता है। तो ये एक ऐसी स्थिति को दर्शाता है जब किसी व्यक्ति की जो वास्तविक आय है वो कम हो जाती है। अब अगर हम बात करें कि इस पूरे अध्याय में मुद्रा स्फीति से संबंधित किन-किन बिंदुओं का हम अध्ययन करेंगे, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि मुद्रा स्फीति के सूचक क्या है, मुद्रा स्फीति की प्रवृत्तियाँ क्या है, क्या है इसके कारण और किस तरह से इस मुद्रा स्फीति की स्थिति से उभरा जा सकता है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर हम देखेंगे कि मुद्रा स्फीति को कैसे नियंत्रित करें और उसके कौन-कौन से सुधारात्मक उपाय अपनाए जा सकते हैं।
यहाँ जब हम सबसे पहले बात करते हैं मुद्रास्फीति के सूचकों की, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो सूचक है वो कई निर्देशांकों के आधार पर हम तय करते हैं, जिसके अंतर्गत हम सबसे पहले देखते हैं थोक कीमत निर्देशांक। अब अगर हम बात करें थोक कीमत निर्देशांक की, तो इसके अंदर कौन-कौन से बिंदु शामिल होंगे, आइए उस पर एक नजर डालें। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि इसमें जब हम थोक कीमत निर्देशांक कैलकुलेट करेंगे तो वहाँ पर हम प्रत्येक स्तर के लिए एक आधार वर्ष निर्धारित करेंगे। दूसरा हम यहाँ पर एक महत्वपूर्ण कार्य करेंगे कि यहाँ पर जो थोक कीमत है उसको हम 100 मान लेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर प्रतिशत के आधार पर इनकी कैलकुलेशन करते हैं। और तीसरी जो बात हमको यहाँ पर ध्यान रखनी है वो ये है कि संबंधित वर्ष के जो थोक मूल्य होते हैं उनमें जो वृद्धि हुई होती है, यानी कि गत वर्ष से लेकर अभी तक जो वृद्धि हुई होती है उसको हम ज्ञात करते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर हम देखते हैं कि इसके आधार पर इसके निर्देशांक क्या है और हम ये कैलकुलेट कर पाते हैं कि किस प्रतिशत में इसमें वृद्धि हुई है। तो ये तो बात रही थोक कीमत निर्देशांकों की। दूसरा, जब हम निर्देशांक की बात करते हैं तो यहाँ हम कैलकुलेशन करते हैं औद्योगिक कर्मचारियों के उपभोक्ता कीमत निर्देशांक की, क्योंकि उत्पादन के एक हिस्से के रूप में हम इनको शामिल करते हैं। तो औद्योगिक कर्मचारियों के जो उत्पादन जो कीमत स्तर निर्देशांक होते हैं, उपभोक्ता कीमत निर्देशांक होते हैं, उसके अंतर्गत सबसे पहले हम जो औद्योगिक कर्मचारी होते हैं उनके जो जीवन निर्वाह लागत है उसको हम आधार वर्ष में ज्ञात करते हैं। और साथ ही साथ ये जो पूरी कैलकुलेशन है ये चालू वर्ष पर आधारित होती है, और यानी कि जो उनके गत वर्ष है और चालू वर्ष के जो कीमत निर्देशांक है उनमें हम अनुपातिक आधार पर या प्रतिशत के आधार पर हम उसकी कैलकुलेशन करते हैं। कुल मिलाकर यहाँ कहा जाए तो दोनों ही वर्ष में होने वाले जो प्रतिशत परिवर्तन है उसको यहाँ पर ज्ञात किया जाता है। लेकिन इस पूरी प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण बात जो ध्यान रखने योग्य होती है वो ये होती है कि जब हम इसकी कैलकुलेशन करते हैं, यानी कि औद्योगिक कर्मचारियों के उपभोक्ता कीमत निर्देशांक की, तो यहाँ पर हम वस्तु और सेवाओं दोनों के मूल्य को एक साथ शामिल करते हैं। तीसरा हम जो निर्देशांक ज्ञात करते हैं उसके अंतर्गत हम देखते हैं कि यहाँ पर हम सकल घरेलू उत्पाद के आधार पर निर्देशांक ज्ञात करते हैं, जिसके बारे में हम पहले के अध्याय में काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। सीधा-सीधा एक फॉर्मूला हम पुट करते हैं और उसके आधार पर हम सकल घरेलू कीमत निर्देशांक कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पर हम जिस फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं वो होता है सकल घरेलू उत्पाद के आधार पर निर्देशांक बराबर चालू कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद और उसको हम भाग दे देते हैं स्थिर कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद से, और इसके आधार पर हम यहाँ पर तीसरा जो हमारा निर्देशांक है सकल घरेलू उत्पाद के आधार पर निर्देशांकों के कैलकुलेशन हम कर लेते हैं। तो ये तो हमने बात की कि वास्तव में ये जो पूरी की पूरी मुद्रा स्फीति है इसके सूचक कौन-कौन से हैं। अब अगर हम भारत के परिप्रेक्ष्य में एक बात ये करें कि वास्तव में भारत में मुद्रा स्फीति की प्रवृत्तियाँ क्या है, किस किस रूप में ये हमारे सामने आता है, तो सबसे पहले इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि अगर पंचवर्षीय योजनाओं के आधार पर हम इस पूरे विषय पर एक बात करें तो यहाँ हम देखते हैं कि पहली जो पंचवर्षीय योजना थी उसको छोड़कर बाकी जितनी भी पंचवर्षीय योजनाएं हमारे सामने आई, लगभग सभी पंचवर्षीय योजना में मुद्रा स्फीति की जो समस्या है वो कहीं ना कहीं सामने आई है। कह सकते हैं कि सभी पंचवर्षीय योजनाओं में ये जो मुद्रा स्फीति की समस्या है उसने प्रहार किया है। अब अगर हम बात करें कि किस तरह से फ्लक्चुएशन हुआ है, किस तरह से मुद्रा स्फीति जो है वो बढ़ी घटी विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं में, तो इसको हम एक तालिका के माध्यम से बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो आइए इस तालिका को जानते हैं और देखते हैं कि मुद्रा स्फीति की समस्या ने किस किस तरह से विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं के दौरान जन्म लिया।
कीमत में औसत वार्षिक वृद्धि दर प्रतिशत में पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के दौरान माइनस थ्री पॉइंट सिक्स, दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956 टू 61 6.3, तीसरी पंचवर्षीय योजना 1961 टू 66 5.8, चौथी पंचवर्षीय योजना 1969 टू 74 9, पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 टू 78 6.3 परसेंट, छठवीं पंचवर्षीय योजना 1980 टू 85 9.7 परसेंट, सातवीं पंचवर्षीय योजना 1985 टू 90 6.7 परसेंट, आठवीं पंचवर्षीय योजना 1992 टू 97 6.6 परसेंट, नौवीं पंचवर्षीय योजना 1997 टू 2002 3.9 परसेंट, दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 टू 7 5.04 परसेंट, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 टू 12 7.4 परसेंट।
तो आपने देखा कि विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं में मुद्रा स्फीति की वास्तव में क्या स्थिति रही।
बहुत सारे इसके कारण भी हो सकते हैं। हमने मुद्रास्फीति के बारे में जानना, जाना कि किस किस स्तर पर ये उत्पन्न होती है, लेकिन एक कई बिंदुओं के आधार पर अगर हम इसको जानने की कोशिश करें तो आइए देखते हैं कि वो कौन-कौन से कारण है जब मुद्रास्फीति की समस्या जन्म लेती है। तो अगर हम इनके कारणों पे चर्चा करें तो यहाँ हम देखते हैं कि मुद्रास्फीति के उत्पन्न होने के कारणों को एक तो हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला पक्ष जो होता है वो कहलाता है मांग पक्ष और दूसरा पक्ष जो होता है वो कहलाता है पूर्ति पक्ष। एक ऐसा तत्व है मांग तत्व जो पूरे की पूरी मुद्रास्फीति को प्रभावित करता है और वास्तव में अगर हम मांग तत्व की के बारे में यहाँ पर बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु जो आता है वो होता है जनसंख्या। लगातार बढ़ती हुई जनसंख्या से मांग जो है वो लगातार बढ़ती जाती है वस्तुओं की, लेकिन बहुत प्रयास करने पर भी कहीं ना कहीं उत्पादन की जो पूरी प्रक्रिया है वो धीमी होती है, कम होती है और बहुत सारी चीज़ें एक साथ, बहुत सारे साधन एक साथ लगा देने पर भी इतना उत्पादन नहीं हो पाता कि पूरी की पूरी जनसंख्या की मांग को पूरा किया जा सके। अब ये एक महत्वपूर्ण समस्या के रूप में सामने आता है, कारण के रूप में सामने आता है जो कि मुद्रास्फीति की स्थिति को जन्म देता है। दूसरा, अगर हम जनसंख्या वृद्धि के आंकड़ों को भी देखें तो हम और अच्छे से समझ पाएंगे। यहाँ हम देखते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में जहाँ छत्तीस दशमलव एक करोड़ की जनसंख्या में हम थे, वहीं पर अगर बात करें 2001 की तो लगभग एक सौ दो दशमलव सात करोड़ तक पहुंच गए। तो इतनी तीव्र गति से बढ़ती हुई जनसंख्या और फिर उसके आधार पर उत्पादन और मांग को कहीं ना कहीं एडजस्ट कर पाना, उसके अनुसार उसकी पूर्ति कर पाना असंभव सा लगता है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि एक पूर्ति पक्ष भी होता है जो इसको मुद्रास्फीति की समस्या को प्रभावित करता है, जन्म लेती है मुद्रास्फीति की समस्या। यहाँ पर भी बिल्कुल यही बात सामने आती है कि अगर हम मुद्रा पूर्ति की बात करें तो और पिछले पचास वर्ष के जो आंकड़े हैं उनको अगर हम देखें तो हम पाते हैं कि विगत पचास वर्षों में चौंतीस गुना से अधिक जो है वो मुद्रा की पूर्ति हुई है, लेकिन इस अनुपात में उत्पादन नहीं हो पाया है। तो ये जो बैलेंस है ये कहीं ना कहीं मुद्रास्फीति की समस्या को जन्म देता है। अब इस अनुपात में भी उत्पादन में वृद्धि नहीं हो पाती। यहाँ पर हम विभिन्न बिंदुओं के आधार पर अगर इस पर एक नज़र डालें तो सबसे पहले हम देखते हैं निजी निजी व्यय में एक तो वृद्धि होती है। निजी व्यय में वृद्धि का एक बड़ा कारण होता है, हालांकि उनकी आय बढ़ती है, लेकिन हमेशा वैसी स्थिति उत्पन्न नहीं होती कि आय बढ़ने से ही निजी व्यय में वृद्धि हुई है। एक दूसरा पहलू इसका ये भी होता है कि परिवार बढ़ा है, या हम ओवरऑल अगर पूरे देश के दृष्टिकोण से देखते हैं तो हम कहते हैं कि जनसंख्या बढ़ी है, इसलिए निजी व्यय में वृद्धि हुई, तो वो अपनी आय का एक बड़ा हिस्सा विनियोग से हटाकर कहीं ना कहीं निजी व्यय अपने खुद की आवश्यकता को पूरा करने में लगाते हैं। एक बात यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि इसके पीछे जो महत्वपूर्ण कारण है उसको आय वृद्धि से भी जोड़ के देखा जा सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं जनसंख्या वृद्धि भी इसके पीछे कोई ना कोई काम कर रही है। दूसरी बात जब हम यहाँ पर करते हैं विदेशी विनिमय रिजर्व में वृद्धि हुई है, तो ये हम कह सकते हैं कि विदेशी विनिमय रिजर्व में जो है वो बहुत तेज गति से, यानी कि अत्यधिक तेज गति से इसमें वृद्धि हुई है। और अगर हम आंकड़ों को देखें तो हम यहाँ पर देखते हैं कि इससे इस कंडीशन में अगर उत्पादन ना किया जाए तो भी मुद्रास्फीति की समस्या जन्म ले सकती है। तीसरी बात जब हम करते हैं कि ये एक ऐसी कंडीशन है जो कि काला धन के संग्रहण, चोरी, कालाबाजारी, ये जो अनैतिक कृत्य है कहीं ना कहीं उनको भी जन्म देती है, तो उसके लिए भी एक बहुत महत्वपूर्ण कारक के रूप में ये सामने आता है। दूसरी अगर हम बात करें घाटे की वित्त व्यवस्था की, तो ये देखा जाता है कि जब भी घाटे का बजट हो या घाटे की वित्त व्यवस्था हो तो उसकी जो पूर्ति होती है वो नए नोटों के निर्गमन से कहीं ना कहीं समायोजित की जाती है। तो यहाँ पर जो मुद्रास्फीति की समस्या जन्म लेती है उससे निपटने का जो एक महत्वपूर्ण कारण, एक जो महत्वपूर्ण उपाय है वो सिर्फ ये हो सकता है कि कैसे भी करके जो घाटे की वित्त व्यवस्था है इसको रोका जाए, नियंत्रित किया जाए या कम किया जाए, यानी कि इस चैनल को जो लगातार घाटे की वित्त व्यवस्था बनती चली आ रही है उसको कहीं ना कहीं तोड़ना जरूरी हो जाता है। फिर अगर हम बात करते हैं इनके पूर्ति पक्ष के कारक की, हमने मांग पर फोकस किया कि मांग किस प्रकार फ्लैक्चुएट होती है तो मुद्रास्फीति पर उसका क्या असर पड़ता है। अब अगर हम वैसे ही बात करें पूर्ति पक्ष की, तो सबसे पहला जो कारण है पूर्ति पक्ष का वो ये है कि कृषि उत्पादन में कमी होती है। पिछले कई अध्यायों में हमने कृषि के बारे में जाना, हमने देखा कि किस प्रकार कृषि जो है वो पूरे देश की अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण अंग है। हमने ये भी देखा कि भारत जो है वो गांव का देश है, एक बहुत बड़ी आबादी गांव में रहती है। वहाँ के लोगों का जो मुख्य आजीविका का कारण है वो वहाँ के लोगों का जो मुख्य आजीविका का स्रोत है वो है कृषि करना। लेकिन इतना महत्वपूर्ण होते हुए भी कृषि में अभी भी जो आधुनिक यंत्र हैं, आधुनिक उपकरण हैं, उनका प्रयोग हर क्षेत्र में संभव नहीं हो पाया है।
सीधे सीधे शब्दों में अगर हम बात कहें तो हमने पहले भी देखा कि भारतीय कृषि जो है वो मानसून का जुआ है। अभी भी प्राकृतिक रूप से ही कृषि का कार्य किया जाता है। सिंचाई व्यवस्था की अगर हम बात करें तो पूरा का पूरा वर्षा के जल पर निर्भर रहती है पूरी की पूरी कृषि व्यवस्था। बहुत ज़्यादा आधुनिक यंत्रों का प्रयोग हर क्षेत्र में नहीं किया जाता। बात अगर करें बीजों की, खाद की, उर्वरक की, तो वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी के बीज, खाद या उर्वरक प्रयोग में नहीं लाए जा सकते हैं सभी क्षेत्रों में। तो ये ये सारे ऐसे कारण बनते हैं जो कृषि की उत्पादकता में वृद्धि को रोक देते हैं। अब क्योंकि कृषि जो है हमने देखा कि अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, महत्वपूर्ण अंग है, और वहाँ पर अगर उत्पादन में वृद्धि नहीं होती है तो कहीं ना कहीं जो खाद्य पदार्थ है या कृषि जनित जो अन्य जो पदार्थ है उनकी पूर्ति हम नहीं करवा पाते हैं पूरी की पूरी जनसंख्या को। तो ये एक महत्वपूर्ण कारण बनता है। दूसरी अगर हम बात करें यहाँ पर उत्पादकता से ही जोड़ के, तो औद्योगिक उत्पादन में भी कहीं ना कहीं कमी है। इसके कई कारण हो सकते हैं। हो सकता है कि जो नई टेक्नोलॉजी है, जनसंख्या की पूर्ति के हिसाब से जिस टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाना चाहिए वो हम नहीं कर पा रहे हैं, या हम हमारे पास जो श्रमिक हैं, मानव संसाधन है, शायद उनमें प्रशिक्षण का अभाव है। तीसरा एक हम कारण ये भी देखते हैं कि कच्चे माल और जो अन्य जो संसाधन है, सहयोगी संसाधन, उनका अभाव है। तो ऐसे बहुत से कारण हैं, लेकिन ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि वास्तव में पूरी की पूरी जनसंख्या की पूर्ति के लिए जितनी जितना उत्पादन होना चाहिए था औद्योगिक क्षेत्रों के माध्यम से, वो नहीं हो पा रहा है। तीसरी अगर हम बात करें यहाँ पर लागत में वृद्धि की, तो चाहे हम उसको कृषि से जोड़ के देखें या हम उसको औद्योगिक उत्पादन से जोड़ के देखें, कहीं ना कहीं समस्या यही आ रही है कि जनसंख्या के अकॉर्डिंग उसकी पूर्ति हो नहीं पा रही है उस अनुपात में, और ये अब ऐसा कारण बनता है कि वस्तु की लागत में वृद्धि करनी पड़ती है, और लागत में जब वृद्धि हो जाती है तो सभी लोगों तक उसको मुहैया नहीं कराया जा सकता है। साथ ही एक महत्वपूर्ण पूर्ति पक्ष यहाँ पे ये भी देखने को मिलता है कि उचित वितरण व्यवस्था का अभाव है। किसी क्षेत्र में बहुत ज़्यादा विकास हो गया है कृषि का या फिर उद्योगों का, और कई क्षेत्र ऐसे हैं जो अविकसित है, जिन पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। तो ये जो अवित ये जो वितरण है अव्यवस्थित था सा, ये कहीं ना कहीं पूरी की पूरी जनसंख्या को जो उनके उपभोग के साधन है उनकी पूर्ति करा पाने में कठिनाई यहाँ पर ये उत्पन्न करता है।
एक बात यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि विदेशों में जो कीमत फ्लक्चुएट होती है उनका प्रभाव देश में जो वस्तुएँ उपभोग की जा रही हैं उन पर पड़ता है। बात हम करें कुछ ऐसे पदार्थों की जिनको हम विदेश से मंगाकर उनकी पूर्ति अपने देश में करते हैं, तो जैसे मान लीजिए पेट्रोलियम पदार्थों की जो आपूर्ति है वो हम अधिक से अधिक विदेशों से करते हैं और वहाँ पर अगर किसी प्रकार की कोई समस्या उत्पन्न होती है, हम पेट्रोलियम पदार्थों की पूर्ति नहीं कर पाते हैं, तो विदेशों की जो समस्याएँ हैं उसका सीधा-सीधा असर हमारे देश के उस उन वस्तुओं पर पड़ता है जिनका कि हम विदेशों से आयात करते थे। तो ये भी एक महत्वपूर्ण समस्या के रूप में सामने आता है। तो ये कुछ ऐसे कारक हैं जो कहीं ना कहीं पूर्ति पक्ष को प्रभावित करते हैं। अब अगर हम बात करें यहाँ पर कि मुद्रास्फीति के अपने क्या प्रभाव हैं, यानी हम कह सकते हैं कि किन-किन समस्याओं का जन्म होता है जब मुद्रास्फीति की स्थिति उत्पन्न होती है। तो सबसे पहली समस्या तो ये है कि बचत या हम बात करें पूंजी निर्माण दर की, तो उसमें कमी आती है। अब हमने देखा कि ये एक ऐसी समस्या है जब सभी वस्तुओं की जो कीमतें होती हैं वो बहुत ऊंचे स्तर पर चले जाती हैं, या हम कह सकते हैं कि मुद्रा की जो क्रय शक्ति होती है वो कम हो जाती है। आय में तो कोई परिवर्तन नहीं हो पाता है, या जिस अनुपात में आय बढ़ती है उस अनुपात में आ, उनका जो महंगाई का जो स्तर है वो बहुत ज़्यादा ऊपर चले जाता है। आ, तो कहीं ना कहीं उनका आय का जो एक बड़ा हिस्सा है वो उनके उपभोग पर ही व्यय हो जाता है, और ऐसी कंडीशन में आ, पूंजी निर्माण कर पाना या बचत कर पाना कहीं ना कहीं कठिन हो जाता है। दूसरी एक महत्वपूर्ण समस्या जन्म लेती है जमाखोरी और कालाबाजारी की। अब व्यापारियों की जो मनोवृत्ति होती है ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाने की होती है। ऐसी दशा में उनका प्रयास रहता है कि वो उनके पास जो उत्पादन किया हुआ माल है उसको वो जमा कर लें, उसकी कालाबाजारी कर लें, जमा करके अपने पास रखें और उस समय उसको बाहर निकालें जब वो मार्केट से पूरी तरीके से गायब हो गया हो। और ये ऐसी एक स्थिति बनेगी जब वो अपने वस्तुओं का मनमाना रेट जो है वो जनता से ले सकेंगे। तो ये जो अनैतिक प्रवृत्तियां हैं उस उनका जन्म होता है कहीं ना कहीं मुद्रास्फीति की समस्या से। तीसरी एक बात ये देखने को मिलती है कि विनियोग पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। जैसे कि हमने देखा एक पॉइंट की बचत कहीं ना कहीं रुक जाती है, पूंजी निर्माण रुक जाता है, तो यही जो बिंदु है ये कहीं ना कहीं विनियोग को प्रभावित करते हैं। विनियोग जो है वो तभी हो पाता है जब लोगों के पास अतिरिक्त आय हो, कुछ ऐसा धन उनके पास उपभोग करने से जो बच जाए उसको वो कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करने का प्रयास करते हैं। लेकिन ये जो मुद्रास्फीति की समस्या है उससे उनकी आय का एक बड़ा हिस्सा तो उनके उपभोग पर ही व्यय हो जाता है, तो यहाँ बहुत मुश्किल हो जाता है विनियोग कर पाना।
साथ ही हम एक बिंदु यहाँ पर ये भी देखते हैं कि विदेशी प्रत्यक्ष निवेश पर भी प्रभाव पड़ता है। सीधी सी बात यहाँ पर यही आ जाती है कि उपभोग जो होता है वो इतना कीमती हो जाता है, उपभोग पर जो व्यय होता है वो बहुत आय का एक बहुत बड़ा हिस्सा व्यय हो जाता है। तो इस कंडीशन में विदेशी विनियोग जो होता है, विदेशी निवेश जो होता है वो प्रभावित हो जाता है। यहाँ हम ये भी देखते हैं कि सामाजिक और राजनैतिक अस्थिरता आ जाती है। बात हम चाहे चुनाव की करें या किसी भी सामाजिक समस्या की, कहीं ना कहीं महँगाई जो है वो हमेशा प्रारंभ से लेके अभी तक एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन जाता है हमेशा। चाहे हम किसी विषय पर चर्चा करें, किसी आर्थिक गतिविधियों में अगर हम कहीं बात करें, मुद्रा की अगर हम बात करें, कीमतों की बात करें, मांग पूर्ति की बात करें, तो कहीं ना कहीं बीच में जो एक समस्या आ जाती है वो है महँगाई की समस्या। और ये एक ऐसी समस्या है जो सामाजिक और राजनीतिक दोनों जगहों पर एक अस्थिरता को जन्म देती है। साथ ही यहाँ पर ये भी देखने को मिलता है कि जो योजनाएँ चलाई जा रही, चाहे हम पंचवर्षीय योजनाओं की बात करें तो वहाँ पर भी हमने देखा कि पहली पंचवर्षीय योजना को छोड़कर बाकी जितनी भी पंचवर्षीय योजनाएँ आई, सब में मुद्रास्फीति ने एक प्रतिकूल प्रभाव डाला। और लेकिन इसके साथ साथ जो छोटी मोटी योजनाएँ भी जो सरकार के द्वारा बनाई जाती है, कहीं ना कहीं मुद्रास्फीति उनको प्रभावित कर देती है। तो ये एक महत्वपूर्ण समस्या बनती है। आ, दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं कि आ, समाज में एक असमानता जन्म लेती है, क्योंकि दो वर्गों में अगर हम इसको बांट के देखते हैं, एक जो होता है वो उपभोक्ता वर्ग, सामान्य वर्ग जो होता है वो है, और दूसरा पूंजीपति वर्ग होता है। तो पूंजीपति वर्ग को तो बहुत ज़्यादा इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि बढ़ी हुई कीमतों को वो आम जनता से ही वसूल करना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं उनकी जो एक्सपेक्टेशंस है उसको तो वो पूरी कर लेते हैं, लेकिन जनता जो है वो अपनी सीमित सी आय में फिर वो कवर नहीं कर पाती, उतना व्यय वो नहीं कर पाती, और वहाँ पर एक जो असमानता है समाज में, जो आर्थिक असमानता है वो उत्पन्न हो जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखते हैं कि विकास में बाधा उत्पन्न होती है। अभी तक हमने जिन बिंदुओं के बारे में जाना, कुल मिलाकर हमने ये देखा कि ये एक ऐसी समस्या है जो किसी भी देश के आर्थिक विकास में बाधा उत्पन्न करती है। अब क्योंकि मुद्रास्फीति की समस्या पूरे देश की समस्या है, सरकार लगातार प्रयास करती है इन समस्याओं से निपटने के लिए। आइए देखते हैं कि मुद्रास्फीति की समस्या से निपटने के लिए सरकार ने कौन-कौन से प्रयास किए, क्या रही उनकी स्थिति, कितनी सफल हो पाई योजनाएँ।
सबसे पहले यहाँ पर कीमत नीति यानी कि प्राइस पॉलिसी लाई गई। क्या थी प्राइस पॉलिसी, इस पर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि अर्थव्यवस्था में वस्तु और सेवाओं की कीमतों को निर्देशित और नियंत्रित करने का प्रयास इसके अंतर्गत किया गया। और ये जो काम था इसको दो भागों में वर्गीकृत करके किया गया, जिसमें पहला भाग ये था कि अनिवार्य वस्तु की कीमतों को नियंत्रित किया जाए और दूसरा भाग ये था कि वसूली कीमत और समर्थन कीमत तय किया जाए। तो बात अगर करें अनिवार्य वस्तु की तो हमने पहले भी देखा कि कुछ वस्तुएँ ऐसी हैं जो जीवन जीने के लिए अनिवार्य हैं। हमने वस्तुओं को उनकी आवश्यकता के आधार पर, मनुष्य की आवश्यकता के आधार पर कई वर्गों में बांट दिया। अनिवार्य वस्तुएँ, आरामदायक वस्तुएँ और विलासिता की वस्तुएँ। तो अनिवार्य वस्तुएँ तो ऐसी हैं जिनका उपयोग सभी वर्ग के लोग करते हैं, चाहे वो निम्न वर्ग के हों, चाहे मध्यम वर्ग के हों, चाहे उच्च वर्ग के। इसके अंतर्गत शामिल किया गया रोटी, कपड़ा और मकान को, यानी कि कम से कम लोगों की भोजन की आवश्यकता पूरी हो सके, जितनी उनको ज़रूरत है उतनी उनकी कपड़ों की आवश्यकता पूरी हो सके और जितना संभव हो सके उनको रहने के लिए एक स्वस्थ वातावरण मुहैया कराया जा सके। तो इन सभी तत्वों को अनिवार्य आवश्यकताओं के अंतर्गत शामिल किया गया और सरकार के द्वारा प्रयास किया गया कि कम से कम इन अनिवार्य आवश्यकता की वस्तुओं की कीमतों को नियंत्रित करके रखा जाए। दूसरी जो बात आई वो है कीमत नियंत्रण या फिर वसूली कीमत और समर्थन कीमत। वास्तव में सरकार जब सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से लोगों को उनकी अनिवार्य आवश्यकता की वस्तुओं को मुहैया कराती है तो उसका एक प्रयास रहता है कि इनका जो संग्रहण है या इनको जो क्रय करना है वो उन्हीं लोगों से इसको क्रय किया जाए जिनको वास्तव में जिनसे क्रय करने की या जो लोग इस उत्पादन क्षेत्र में लगे हुए हैं उनको आवश्यकता है अपने उत्पादों को बेचने की। तो यहाँ पर सरकार उन कृषकों से या उन उत्पादनकर्ताओं से एक निश्चित कीमत पर, जिसे वसूली कीमत का नाम दिया गया, या समर्थन कीमत यानी कि न्यूनतम एक मूल्य जिससे कम मूल्य पर उनका जो प्रोडक्ट है, उत्पाद है वो बिक नहीं सकता, उसको निर्धारित किया गया और फिर उसको खरीद कर जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है वहाँ पर उसका वितरण किया गया। तो इस तरह की कुछ नीतियाँ अपनाई गई जिससे लोगों को अनिवार्य आवश्यकताओं की वस्तु भी मिल सके और एक उत्पादक वर्ग, या कहें एक ऐसा उत्पादक वर्ग जिसको बहुत जरूरी है कि उसका उत्पादन बिक पाए और वही उसकी आजीविका का मुख्य स्रोत है, तो उनकी कुछ हेल्प की जा सके। तो ये सारी व्यवस्था इसके अंतर्गत की गई।
अब इन सभी के अंतर्गत मौद्रिक नीति को लाया गया। आइए देखते हैं कि क्या थी मौद्रिक नीति। तो साधारण शब्दों में अगर हम बात करें तो एक ऐसी नीति जिसमें उन नियमों को शामिल किया गया जिसमें ये पूरी की पूरी एक ऐसी व्यवहारिक क्रिया थी जिसमें मुद्रा के परिमाण यानी कि उनकी जो मात्रा है और दूसरा मुद्रा की क्वालिटी, उनका जो गुण है, उनको नियंत्रित करने या हम कहें तो कुल मिलाकर मुद्रा की जो क्रय शक्ति है उसको नियंत्रित करने का प्रयास किया गया। यहाँ हमने देखा कि भारत जैसे विकासशील देश की अगर हम बात करें तो यहाँ मुद्रा नीति का जो या मौद्रिक नीति का जो उद्देश्य था वो कुछ इस प्रकार था कि मौद्रिक नीति के माध्यम से मुद्रा की क्रय शक्ति को नियंत्रित करके जो साख की व्यवस्था है एक तो वो कराई जा सके, क्योंकि विकास और साख दोनों को हम जोड़कर देखें तो दोनों एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। साख की उपलब्धता अगर सुनिश्चित कराई जा सकती है या आसानी से उपलब्ध कराया जा सकता है तो कहीं ना कहीं विकास कार्यों को प्रोत्साहन मिलता है। दूसरी अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमने देखा कि अनुत्पादक कार्यों पर रोक लगाई जाए। मुद्रा का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो अनुत्पादक कार्यों पर लगा है जिसपे कोई आउटपुट नहीं मिल पा रहा है तो उस पर कुछ समय के लिए रोक लगाई जाए। तीसरा एक उद्देश्य ये भी हो सकता है कि अनैतिक जो कार्य हैं या गलत जगह पर जो इन्वेस्टमेंट किए जा रहे हैं जैसे सट्टे आदि के जो व्यापार है उन पर रोक लगाई जाए। साथ ही साथ यहाँ हम देखते हैं कि भारत ने इस पूरी मौद्रिक नीति को बहुत अच्छे से अपनाया, बहुत अच्छे अच्छे इसके उद्देश्य भी अपने निर्धारित किए। लेकिन बात करें हम इनकी उपयोगिता की या कितने ये सार्थक हो पाए, तो अगर हम इनके आंकड़ों पर नज़र डालें तो हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा सार्थक नहीं हो पाए या बहुत ज़्यादा जिन उद्देश्यों को फोकस किया गया था कि उनकी पूर्ति की जा सकेगी, बहुत ज़्यादा उसमें सफलता नहीं मिल पाई। यहाँ पे हमने देखा कि पूरी की पूरी जो मौद्रिक नीति थी उसमें कहीं ना कहीं परिवर्तन की आवश्यकता महसूस की गई और इसी को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले तो मुद्रा की पूर्ति पर रोक लगाई गई। केंद्रीय बैंक जो कि मुद्रा को जारी करने का अधिकार रखता है, वहाँ पे ये रोक लगाया गया कि अतिरिक्त मात्रा में जब मुद्रा की वो पूर्ति अगर करता है तो कहीं ना कहीं जो उसकी क्रय शक्ति है वो कम हो जाती है। तो यहाँ पर कहीं ये कारण ना बने मुद्रास्फीति की समस्या का, तो अतिरिक्त मुद्रा की पूर्ति पर रोक लगाने का प्रयास किया गया। दूसरा एक जो कारण था वो था ब्याज दर में वृद्धि। तो ब्याज दर में वृद्धि के माध्यम से भी इस समस्या को हल करने का प्रयास किया गया। तीसरी एक बात कही कि साख पूर्ति में भी कमी की गई। अगर हम बात करें केंद्रीय बैंक द्वारा की जा रही साख पूर्ति की, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि केंद्रीय बैंक जो साख पूर्ति करती है उसमें कमी लाने का प्रयास किया गया और साथ में सी आर आर की हम बात करते हैं जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि नगद आरक्षित अनुपात बनाया जाता है, उसमें उसको कम करने का प्रयास किया गया।
तो ये जो समस्या थी वास्तव में ये पूरे के पूरे व्यापारिक बैंकों को ऋण के प्रतिशत का अधिक भाग जो नगद कोष के रूप में रखने के लिए ये बाध्य करता था, ये एक महत्वपूर्ण समस्या थी। और साथ में साख राशनिंग के लिए बात कही गई, मतलब इसका अर्थ यह है कि साख की जो उपलब्धता है उसमें कटौती करने की बात कही गई। और सरकारी प्रतिभूतियों की बिक्री यानी कि लोगों के जो खर्च करने की जो क्षमता है उसको नियंत्रित करने के लिए यहाँ सरकारी प्रतिभूतियों की बिक्री करने का भी प्रयास किया गया। तो बहुत सारे ऐसे छोटे-मोटे परिवर्तन मौद्रिक नीतियों में करके उसको नियंत्रित करने और पहले से ज़्यादा प्रभावी करने का प्रयास किया गया। अब मौद्रिक नीति के साथ-साथ राजकोषीय नीति भी आई, तो राजकोषीय नीति पर एक नज़र डालें तो ये एक ऐसी नीति थी जिसके अंतर्गत करारोपण, लोक व्यय, लोक ऋण, इन सभी के माध्यम से जो वांछित आर्थिक उद्देश्य थे उनको प्राप्त करने का प्रयास किया गया। और साथ ही साथ इसमें देखा गया कि मुद्रा स्फीति को रोकने के लिए सरकार के द्वारा जो कदम उठाए जाए उसको राजकोषीय नीति के अंतर्गत शामिल किया गया। और इसमें जो कार्य किए गए वो थे, एक तो सरकारी व्ययों पर रोक लगाई गई, जो अनावश्यक प्रकार के सरकारी व्यय थे उनको किसी भी तरह से कम करने का प्रयास किया गया। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह कि सार्वजनिक जो ऋण है उसके द्वारा लोगों की जो क्रय शक्ति थी उनको कम करने का प्रयास किया गया। साथ ही साथ करों में वृद्धि की गई ताकि एक जो बैलेंस है मुद्रा का वो बना रहे। तो राजकोषीय नीति के अंतर्गत इन सभी प्रयासों को शामिल किया गया और इसके साथ ही साथ मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के लिए कुछ सामान्य सुझाव भी दिए गए जो इस प्रकार थे। आ, सबसे पहला तो ये कहा गया कि मौद्रिक उपाय किस तरह से किए जाए, साख नियंत्रण किया जाए, इसके लिए अनावश्यक जो ऋण प्रदान करने की व्यवस्था है उस पर रो, रोक लगाई जाए, अनुत्पादक कार्यों के लिए जो ऋण प्रदान करने की व्यवस्था है उसको नियंत्रित किया जाए। आ, साथ ही साथ इसमें राजकोषीय कुछ ऐसे उपाय किए गए जिससे जमाखोरी, कालाबाजारी, इस तरह के जो अनैतिक कृत्य हैं जो बाजार में देखे जाते हैं उनको नियंत्रित करने का प्रयास किया गया। ये भी देखा गया कि उत्पादन में वृद्धि किस प्रकार की जाती है, की जा सकती है, चाहे वो कृषि उत्पादकता की बात हो या औद्योगिक क्षेत्र में किए जा रहे उत्पादन की बात हो। तो पहले तो कारण खोजे गए कि किस प्रकार, कौन-कौन से ऐसे कारण हैं जिसके कारण उत्पादकता में वृद्धि जो है वो रुकी हुई है, और फिर उनको दूर करने के प्रयास किए जाएं कि कैसे इस समस्या को हल किया जा सके।
साथ ही जो घाटे की वित्त व्यवस्था है, जैसे हमने देखा कि लगातार जो घाटे की वित्त व्यवस्था है वो कहीं ना कहीं मुद्रास्फीति की समस्या को जन्म दे रही है, तो इसका जो चैनल है वो तोड़ा जाए, घाटे की वित्त व्यवस्था को समाप्त करने का प्रयास, रोकने का प्रयास किया जाए। और साथ ही साथ सरकारी खरीदी को भी बढ़ावा दिया जाए। ज़्यादा से ज़्यादा जो कृषक वर्ग है, ज़्यादा से ज़्यादा जो छोटे-मोटे उत्पादक वर्ग है, जिनको बहुत ज़रूरी होता है अपने उत्पादों की बिक्री करना, उनके जो उत्पाद है वो सरकार के द्वारा एक निश्चित मूल्य पर खरीदे जाएं। तो ये कई ऐसे सुझाव, कई ऐसे उपाय थे जिसको अपनाने की बात की गई ताकि राजकोषीय नीति को भी नियंत्रित किया जा सके, मौद्रिक नीति जो है उसमें जो अपेक्षित उद्देश्य है उनको पूरा किया जा सके। तो कुल मिलाकर इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि किस प्रकार सरकार मांग और पूर्ति के बीच एक संतुलन स्थापित करके मांग कारकों को नियंत्रित करती है, पूर्ति कारकों को नियंत्रित करती है और किस तरह से अपनी पूरी अर्थव्यवस्था के सुचारू संचालन में सहयोग करती है।